नमस्कार स्वागत है आपका व्याद दुनिय समाचार में बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की भारत में नोट बंदी के साहसिक कदम से विश्व में हड़कम नरिनर बुदी सरकार द्वारा 500 और 1000 रुपए के पुराने नोट के बंद करने के फैसले का असर समूचे विश्व पर देखने को मिर रहा है चीन ने इसे साहसिक और चौकाने वाला आकसमे कदम कहा है चीनी अख़वार Global Times में एक लेख में कहा गया है कि मोदी की सोच ठीक है और उनका निरने भारत की वास्तविक्ताओं पर आथारित है दूसरी और सिंगापुर ने मोदी के तुलना अपने पूर्व प्रधान मंतरी ली क्योवान यू से की यू को आज के आधुनिक सिंगापुर का जन्मिदाता माना जाता है नोटबंदी को लेकर पाकिस्तान में जहां आतंकवादी सदमे में हैं वहीं पाकिस्तान पिपल्स पार्टी के विपक्षी सांसद उस्मान सैफुल्ला खान ने मोदी के इस कदम की सराहना करते हुए संसद में एक प्रस्ताफ पेश कर पाकिस्तान में भी एक हजार और पार्ट सो रुपए के नोट पर पाबंदी लगाने की मांकी है भारत में नोट बंदी का नेपाल, म्यानमार, बांगलादेश, श्रीलंका, सिंगापूर, भूटान, मलेशिया, इंडोनेशिया, बहरीन, कतर, सयुक्त अरब, अमिराग, आधी कई देशों पर काफी असर हुआ है क्योंकि यहां के अधिकतर लोग भारत में इलाज कराने, याद्रा करने और व्यापार करने आते हैं नोट बंद करने के फैसले ने पूरे विश्व की अर्थ व्यवस्था को हिला कर रख दिया है कई देशों के अर्थ व्यवस्था भारत के अंदर चलने वाले कारूबार पर निर्फ़र है खाड़ी देशों से व्यापार करने वाले व्यापारियों में हड़कंप मचा हुआ है कारूबार पूरी तरह ठप हो गया है हालकि यूरोपिय संग ने मूदी के इस कदम की सराहना की यूरोपिय संग के अध्यक्ष जिर्की कटाईने ने कहा कि इससे वित्तिय प्रणाली को काले धन से मुक्त करने और इसमें पारदर्शिता लाने से भारतिय अर्थ व्यवस्था को मजबूती मिलेगी और वर्धी की रफ्तार तेज होगी आने वाले समय में देश मजबूत आर्थिक ताकत बन कर उपरेगा और अब नज़दालते हैं आज की सुर्खियों पर नोट बंदी के खलाब विपक्ष हुआ एक जुट संसत से सरक तक होगा विरोथ मुसीबत में नवास परिवार इमरान ने पनामा पेपर्स मामले के सबूत सौपे सीबी ऐसे फिर लेगा दसवी की बोर्ट परिक्षा ग्रेडिंग सिस्टम होगा खत्म अमेरिकी उद्योग पती शलप कुमार ने कहा मोधी और ट्रम्प होंगे बेमिसाल दोस्त पाक ने फिर तोड़ा सीजफायर गामों को बनाया निशाना घुसपैट की कोशिश नाकाम